हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। मैं हूं इफ्तिखार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel A A online solution में। और मैं आप लोगों के लिए, जैसे कि पता है कि कल आपका Sent up Pariksha में आ, साइंस और मैथ हुआ था और उसका भी आंसर की हमारे चैनल पर आ गया है। और अब जो है आज आपका होने वाला है सामाजिक विज्ञान। तो इसमें हम आपके लिए कुछ गेस क्वेश्चन लेकर आए हैं और इसमें हम 48 क्वेश्चन नहीं बल्कि हम 40 क्वेश्चन लेकर आए हैं। और इसमें हम गारंटी आपको दे सकते हैं कि 20 या 15 क्वेश्चन कंफर्म एग्ज़ाम में लड़ेगा, ठीक है, Sent up Exam में, है ना। और जो क्वेश्चन अगर नहीं लड़ेगा तो आपके रियल एग्जाम में यानी कि फाइनल एग्जाम में लड़ जाएगा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए अगर आप टेंथ की तैयारी कर रहे हैं, और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और जितना भी क्वेश्चन बताऊंगा सब क्वेश्चन को याद करके Sent up Pariksha में बैठें और अच्छे से याद करें, सारा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाला है, ठीक है। देखो पहला नंबर सवाल कहता है कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था। सब आंसर जो है अपने कमेंट बॉक्स में देते जाओ, जिससे कि आपका रिवीजन भी होता चला जाएगा, ठीक है। तो कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी में, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित में कौन बहुराष्ट्र कंपनियां हैं। देखो बहुराष्ट्र कंपनियां वाला बहुत सारा क्वेश्चन पूछ चुका है एग्जाम में। मैं प्रीवियस क्वेश्चन और क्वेश्चन बैंक में भी देखा हूँ तो बहुराष्ट्र कंपनी वाला भी पूछ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग कंफ्यूज मत खाना, निम्नलिखित में से कौन बहुराष्ट्र कंपनियाँ हैं। तो यहाँ पर तीनों Samsung, Coca Cola, Ford Motors, यानी कि इनमें से इनमें से सभी यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। बहुराष्ट्र कंपनियाँ इनमें से ऑप्शन डी हो जाएगा सभी। अब देखिए थ्री नंबर सवाल कहता है कि निम्नलिखित में कौन गन्ना उत्पादक जिला नहीं है। ध्यान से, ठीक है, गन्ना उत्पादक जिला नहीं है, दरभंगा हमारा राइट आंसर होगा, दरभंगा नहीं है, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। जितना भी क्वेश्चन मैं क्लियर कर रहा हूँ सब क्वेश्चन को आप याद करके जाना। मैं बोल रहा हूँ ना पक्का, अगर आ, आ, मैं रियली बोलूँ तो 20 से 15 क्वेश्चन पक्का एग्जाम में आएगा, मैं गिन के बोल रहा हूँ, ठीक है। आप रख लो और इसे याद करके जाओ एग्जाम में, लड़ेगा तो लड़ेगा, ठीक है। अगर नहीं लड़ा तो फिर से आप इस वीडियो को प्ले करके कमेंट करना यार, ठीक है। तो बताओ फोर नंबर सवाल कहता है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919 ईस्वी को, यहाँ पर बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सर्वप्रथम मुद्रण की शुरुआत कहाँ हुई थी? हमारा चीन में, यानी कि पाँच का सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले जो है आ, मुद्रण की शुरुआत चीन में, और चीन की राजधानी बीजिंग, सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको छोटा करते हैं, ठीक है। सिक्स नंबर सवाल कहते हैं जी, राजनीतिक दलों की नींव सबसे पहले यानी कि सर्वप्रथम किस देश में पड़ी? तो राजनीतिक दलों की जो नींव है सबसे पहले जो है ब्रिटेन में पड़ी, यानी कि ऑप्शन हमारा ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। आप लोग सीरियल बाय सब क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना, ठीक है, ओके। और इसका आंसर की हम लाएंगे, आप लोग एग्जाम दीजिए, नौ नौ बजे आप लोग एग्जाम देंगे ना तो शाम छः बजे इसका आंसर की आ जाएगा, ठीक है। चलो अगला नंबर सवाल देखो, सेवन नंबर सवाल कहता है बिहार की पहली रेल लाइन निम्न में से कौन थी? बिहार की सबसे पहली रेल लाइन निम्न में से कौन थी? सेवन का बी ऑप्शन राइट होगा, East India railway option B right होगा, ठीक है। आप जो भी क्वेश्चन में पढ़ रहा हूँ स्क्रीनशॉट खींचते चले जाओ जिससे कि आपका याद भी हो सके। क्वेश्चन नंबर अगला कहता है भारत में कहाँ महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था है? तो पंचायती राज व्यवस्था हमारा सी ऑप्शन राइट होगा। हम थोड़ा स्पीड में चलेंगे, ठीक है। ओके, अगला नंबर सवाल देखें, नाइन नंबर सवाल कहता है भारत के किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित है? तो पता है ना हमारा डी ऑप्शन राइट होगा, तारापुर में, ठीक है। किस स्थान पर ऊर्जा केंद्र हमारा जो स्थापित है, परमाणु ऊर्जा केंद्र तारापुर, ऑप्शन डी राइट होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, खाद कारखाना, देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा तो ध्यान से, ठीक है। का खाद कारखाना हमारा कहाँ है जी? तो यहाँ पर ए ऑप्शन राइट होगा, बरौनी में, है ना। खाद कारखाना कहाँ है स्थित? तो बरौनी में है, ए ऑप्शन राइट होगा। देखिए भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई की स्थापना 1935 ईस्वी, बी ऑप्शन राइट होगा। ओके, अगला नंबर सवाल देखिए, बारह नंबर सवाल कहते हैं निम्नलिखित में किससे लोकतंत्र का प्राण माना जाता है? यानी कि निम्नलिखित में से किसे लोकतंत्र का प्राण माना जाता है? देखिए ऑप्शन ए कहता है सरकार को, न्यायपालिका को, संविधान को या राजनीतिक दल को। तो बारह का राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा हमारा डी, राजनीतिक दल को। अरे भाई अभी मत जाओ, चालीस क्वेश्चन बाकी है। मैंने क्या बोला, पंद्रह या बीस क्वेश्चन एग्जाम में लड़ेगा, तो चालीसों क्वेश्चन को ध्यान से नोट करो यार, जाओगे वीडियो छोड़कर बहुत पछताओगे, ठीक है। तेरह नंबर सवाल कहते हैं कि सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ हुई थी? राजस्थान में, ए ऑप्शन राइट होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बिहार के किस शहर में जूट उद्योग स्थापित है? बिहार के कौन ऐसा शहर है जिसमें कि जूट उद्योग स्थापित है? तो चौदह का जो राइट आंसर होगा हमारा वो देखिए यहाँ पर कंफ्यूजन क्वेश्चन में यहाँ पर कटिहार भी होगा और सहरसा, ठीक है। तो बी और डी हो जाएगा राइट। और हाजीपुर मधेपुर नहीं है, लेकिन अगर बात करें बिहार के किस शहर में जूट उद्योग स्थापित है तो कटिहार भी है और सहरसा भी दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर बी और डी मारेंगे, ओके। और अगर आ, आ, हाँ आपका आंसर क्या है कमेंट बॉक्स में बताना। अब देखिए अगला क्वेश्चन, बोल्शेविक क्रांति कब हुआ था? ये तो पता आपको, बोल्शेविक क्रांति नवंबर 1917 ईस्वी को, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। अक्टूबर क्रांति भी इसी से रिलेटेड है, सेम डेट, बोल्शेविक क्रांति नवंबर 1917। अगला नंबर सवाल, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय दल नहीं है? राष्ट्रीय दल नहीं है तो ऑप्शन ए देखिए, राष्ट्रीय जनता दल या बहुजन समाज पार्टी या लोक जनशक्ति पार्टी या भारतीय जनता पार्टी। तो यहाँ पर 16 का राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा ए, भारतीय जनता दल जो है वह एक राष्ट्रीय दल नहीं है, है ना।
ओके, तो यहाँ पर राष्ट्रीय दल, ठीक है, भारतीय दल नहीं बल्कि राष्ट्रीय जनता दल, है ना, ए ऑप्शन राइट होगा। चलो अगला नंबर सवाल देखिए, निम्नलिखित में खरीफ फसल कौन है बताएंगे आप लोग। ये बिल्कुल इजी सवाल है और आपके एग्जाम में पक्का देखने के लिए मिलेगा खरीफ और रबी से, ठीक है। तो जब भी आप एग्जाम दो, किसी भी सेंटर परीक्षा दो या रियल फाइनल एग्जाम दो, ठीक है, रबी और खरीफ के बारे में देगा। तो खरीफ फसल हमारा क्या हो जाएगा, हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन राइट होगा, चावल, है ना, और गेहूँ रबी। अगला नंबर सवाल देखिए, अट्ठारह नंबर सवाल कहता है आपका, छोटा करें इसको, देखिए अठारह नंबर सवाल कहता है कि हुगली औद्योगिक प्रदेश का प्रमुख केंद्र कौन है। हुगली औद्योगिक प्रदेश का प्रमुख केंद्र हमारा ये हो जाएगा जी कोलकाता मेदिनीपुर, ठीक है। तो यहाँ पर टाइप में मिस्टेक है लेकिन मैंने आपको रियल आंसर बता रहा हूँ, ठीक है, कोलकाता मेदिनीपुर होगा, ठीक है, मेदिनीपुर याद रखेंगे, सी ऑप्शन राइट होगा। अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाएगा तो बिल्कुल ऑप्शन भी इसी प्रकार रहेगा और सी ऑप्शन याद कर लो, ठीक है। चलो अगला नंबर सवाल देखो, पंजाब की भूमि निम्नीकरण के मुख्य कारण निम्न में से कौन है? यानी कि पंजाब की भूमि निम्नीकरण की मुख्य कारण निम्न में से आपको बताना है कौन है। उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा सी, अधिक सिंचाई, ठीक है। निम्नीकरण में निम्न जो है कारण है, इसका मुख्य कारण अधिक सिंचाई। देखिए यार अगला नंबर सवाल कहता है मालवे के नीचे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, लगातार एग्जाम में आया हुआ है। मालवे के नीचे दबे हुए लोगों का पता लगाने के लिए किस यंत्र का जो है, यानी कि किस यंत्र की मदद ले सकते हैं हम? तो यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन राइट होगा, इंफ्रारेड कैमरा, ठीक है। मलबे के नीचे आ, कोई मतलब दबे हैं लोग तो उनको पता लगाने के लिए हम इंफ्रारेड कैमरा का मदद ले सकते हैं, इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं, ठीक है। इक्कीस नंबर सवाल कहते हैं कि निम्नलिखित नदियों में से बिहार का शोक किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन तो मैंने कितना बार लैब में, ये क्वेश्चन कितना बार वीडियोस में डिस्कस हो चुका है, तो आई होप कि आपको याद भी हो गया, ठीक है। बिहार का शोक कोसी नदी को, डी ऑप्शन राइट होगा और एग्जाम में आएगा, हर साल आता है क्वेश्चन, ठीक है। देखिए निम्नलिखित में से किसे प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है, बताएंगे आप लोग आंसर इसका, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। प्राथमिक क्षेत्र किसे कहा जाता है, ठीक है। तो 22 का बी कृषि क्षेत्र को हम लोग क्या कहते हैं, प्राथमिक क्षेत्र, यानी कि हमारा बी ऑप्शन राइट होगा। देखो यार अगला नंबर सवाल, अभी तो तेईस क्वेश्चन ही पहुंचे हैं, सत्रह क्वेश्चन और बाकी है, दम मत तोड़िएगा, अंत तक देखिएगा, ठीक है। जहां यहाँ तक छोड़ दिए हैं तो आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन है बहुत कम अंक आएगा। मैं बोल रहा हूँ ना, अधिकतर क्वेश्चन मेरा सेवेंटी प्रतिशत यानी कि सिक्सटी प्रतिशत लड़ेगा, ठीक है, ये मैं अपने तरफ से बोल सकता हूँ। अगला नंबर सवाल देखिए, सुखाड़ का कारण है, बताइए सुखाड़ का कारण क्या है, तो ऑप्शन पढ़ेंगे। देखिए सुखाड़ का कारण कम वर्षा, ऑप्शन बी में कहता है मानसूनी वर्षा की सीमित अवधि, ऑप्शन सी कहता है आप पर्याप्त जल संचरण, ऑप्शन डी में कहता है इनमें से सभी।
तो यार बताओ कि सुखाड़ का हमारा क्या कारण है, तो हमारा ऑप्शन डी होगा, यानी कि सब सबका जो कारण है सेम हमारा, यानी कि सुखाड़ का कारण सब में है, यानी कि इनमें से सभी डी ऑप्शन राइट होगा, है ना। ये देखिए क्वेश्चन कहता है कि किस वर्ष इंडियन एयरलाइंस को इंडियन नाम दिया गया, ठीक है, किस वर्ष इंडियन एयरलाइंस को जो है इंडियन नाम दिया गया है, तो 24 का डी ऑप्शन राइट होगा 2005 को, याद करेंगे 2005 को इंडियन नाम दिया गया। अगला नंबर सवाल देखिए, पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि दृष्टि से प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है, ठीक है, पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि पर प्रथम राज्य है। तो अगर आप चारों ऑप्शन को पढ़ेंगे ना तो सबसे पहले हमारा बी में ही दिखेगा महाराष्ट्र, महाराष्ट्र है ना, बॉलीवुड का शहर महाराष्ट्र यानी कि मुंबई, बी ऑप्शन राइट होगा। अगला नंबर सवाल देखिए, क्वेश्चन कहता है अगला हमारा संघ राज्य की विशेषता नहीं है, है ना, संघ राज्य की विशेषता नहीं है, 26 का राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा हमारा सी, एक हरी शासन व्यवस्था। और ये क्वेश्चन भी काफ़ी अपराधी क्वेश्चन है, अपराधी बोले तो क्वेश्चन जो बार बार पूछा जाता है उसे अपराध क्वेश्चन कहते हैं, ठीक है, सी ऑप्शन राइट होगा। चलो यार ये क्वेश्चन बिल्कुल इजी है, सुनामी किस स्थान पर आता है, समुद्र पर, ठीक है, याद रखेंगे सुनामी कहाँ आता है जी, समुद्र में, है ना, हमारा बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला नंबर सवाल देखिए, निम्नलिखित में कौन बहुराष्ट्र कंपनी है। देखिए बहुराष्ट्र कंपनी से एक क्वेश्चन पहले हो चुका है, ठीक है, अब लगता है कि क्वेश्चन दोबारा आ चुका है। बहुराष्ट्र कंपनी कौन है जी, यहाँ पर डी ऑप्शन राइट होगा, अट्ठाईस का, अट्ठाईस का डी होगा राइट। देखो मैंने ये क्वेश्चन शुरू में ही डिस्कस किया था, है ना, सब है हमारा Samsung, Coca Cola, Ford Motors, यानी कि इनमें से सभी बहुराष्ट्र कंपनियां हैं। अगला नंबर सवाल देखो जी, इसको छोटा करते हैं और 29 नंबर सवाल कहता है पंद्रहवीं लोकसभा चुनाव से, पंद्रहवीं लोकसभा चुनाव से पूर्व लोकसभा में महिलाओं की भागीदारी कितनी थी, है ना, यानी कि पंद्रहवीं लोकसभा में बोला कि महिलाओं की भागीदारी कितनी थी, तो टेन प्रतिशत यानी कि दस प्रतिशत, है ना, पचास प्रतिशत नहीं मारेंगे। और क्वेश्चन मिलेगा आपके एग्जाम में देखने के लिए क्वेश्चन, ठीक है, याद करेंगे। देखो यार ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मैंने टिक लगा दिया, समझो उसको याद कर लो, ठीक है। क्वेश्चन देखो एक तीस नंबर सवाल कहता है कि पार्ले समूह के थम्सअप ब्रांड को किस बहुराष्ट्रीय कंपनी ने खरीद लिया। तो पार्ले समूह के थम्सअप ब्रांड को किस बहुराष्ट्रीय कंपनी ने खरीद लिया, इकतीस का सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए कोका कोला, ठीक है। स्पीड में जनसंख्या का घनत्व सबसे ज़्यादा अधिक है हमारा महानगर में, डी ऑप्शन राइट होगा। देखो क्वेश्चन अगला कहता है कि भारत उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा उन्नीस सौ छियासी ईस्वी को, है ना, ए ऑप्शन राइट होगा। स्पीड में आप लोग क्वेश्चन को स्क्रीनशॉट खींचते जाएंगे और पता है कि क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है। देखो क्वेश्चन अगला कहता है हमारा कि पृथ्वी के सतह पर पहुंचने वाली सबसे पहली भूकंपीय तरंग पी तरंग, यानी कि पीत रंग के नाम से जाना जाता है, ए ऑप्शन राइट होगा। और ये भी क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला कहता है संचार का सबसे लोकप्रिय साधन। तो संचार का सबसे लोकप्रिय साधन हमारा सार्वजनिक टेलीफोन हो जाएगा। देखो यहाँ मैं आपको बताऊंगा, इस क्वेश्चन में काफ़ी स्टूडेंट का प्रॉब्लम रहता है। तो आ, इसका आंसर देखिए रियली में हमारा ऑप्शन नंबर ए होगा, सार्वजनिक टेलीफोन। किताब के माध्यम से अगर हम मैं बात करूं एनसीईआरटी बुक के माध्यम से तो हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा। और अगर हम वर्तमान में लोकप्रिय साधन बोले तो मोबाइल हो जाएगा, लेकिन हमें तो किताब के माध्यम से चलना है क्योंकि किताब से ही क्वेश्चन आंसर पूछेगा, तो यहाँ पर ए ऑप्शन राइट होगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन अगला कहता है कि बिहार के जूट उत्पादन में क्या आई है, ठीक है। बिहार के जूट उत्पादन में डॉट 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 यानी कि क्या आई है, तो गिरावट हो रही है, है ना। क्या हो रही है, जूट उत्पादन में गिरावट हो रही है। अगला नंबर सवाल देखिए, व्यवसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था, अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को। सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की संगठित बैंकिंग प्रणाली निम्न में से कौन नहीं है? देश की संगठित, संगठित बैंकिंग प्रणाली निम्न में से कौन नहीं है? तो सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, सहकारी बैंक। और मैं इसमें कंफ्यूज हूँ, ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी मार रहा हूँ और आप लोग भी इसका आंसर बताएंगे। इसका आंसर मेरा सी तो कंफर्म नहीं है, लेकिन अगर आप लोग आंसर बताएंगे तो उसके हिसाब से मैं इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर को पिन कर दूंगा, ठीक है। हाँ, मेरा आंसर तो ऑप्शन सी है, मैं भी कंफर्म नहीं, कमेंट करना आप लोग भी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस अड़तीस कहता है कि कौन मानव जनित आपदा है? कौन मानव जनित आपदा? देखो, सांप्रदायिक दंगा मानव के द्वारा होता है, आतंकवाद मानव के द्वारा होता है, महामारी भी मानव के द्वारा होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से सभी मानव जनित आपदा है। मानव जनित आपदा जो मानव के द्वारा होता हो, ठीक है। उनचालीस नंबर सवाल कहते हैं कि सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई? राजस्थान से, है ना। उनचालीस का हमारा ए ऑप्शन राइट होगा। अगला नंबर सवाल कहता है कि चूना पत्थर का उपयोग मुख्यतः किन आ, किस उद्योग में रहता है? चूना पत्थर का उपयोग जो है मुख्यतः किस उद्योग में रहता है? चालीस का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, सीमेंट उद्योग। तो मैंने आप आपके लिए इस वीडियो में चालीस इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाया। अब आप लोग सोचते होंगे कि सर का चालीस क्वेश्चन में कितना क्वेश्चन आपका लड़ेगा, तो मैं इसमें चालीस में से पंद्रह से बीस क्वेश्चन गारंटी देता हूँ, ठीक है। याद कर लेना सब क्वेश्चन को, है ना। ओके, तो आप लोग वीडियो को ज़्यादा से जितना जल्दी हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर कीजिए और इसको आप स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, सबसे अच्छा होगा, ठीक है। ओके, आप इसे स्क्रीनशॉट खींच लिए सबसे अच्छा होगा और सारा क्वेश्चन को याद करें यार। और इंग्लिश की वीडियो सात बजे चलेगी, ठीक है। इंग्लिश की वीडियो सब लोग आना ना बोले और इंग्लिश में भी अच्छा क्वेश्चन लड़ेगा आपके एग्जाम में। ओके एवरीवन, मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में आंसर की के साथ। Thank you, bye.